क्या कोई एक पल ऐसा भी होता है जिस पल में भगवान से हमारी सीधी बात हो सकती हो और हम मन चाही मुराद भी पा सकते हों, अर्थात हमारी इच्छा पूर्ण हो सकती हो? तो उत्तर है हाँ, जी हाँ, हो सकती है। तो फिर देर किस बात की? आइए वह टेक्निक अभी सीख लेते हैं। मैं वीना कपिल ज्योतिष क्योरी चैनल पर आप सबका हृदय से स्वागत करती हूँ। मैं आज आपके लिए खुशियों का वह पल ढूंढ कर लाई हूँ जिस पल में आप अपनी हर इच्छा पूर्ण कर सकते हैं। ये वह समय है जब कुदरत अलाइनमेंट में होती है। यदि हमारी मनस्थिति और हमारी बॉडी अलाइनमेंट भी प्रकृति के साथ जुड़ जाए तो हम सीधे ईश्वर से जुड़कर अपनी आवाज़ उन तक पहुंचा सकते हैं। फिर वो बात चाहे हमारी भौतिक इच्छाओं को पूरा करने की हो अथवा अध्यात्म की हो और ईश्वरी कृपा पाने की हो। बात तो बहुत गहरी है, महसूस करने की है, बात दिल से समझने की है। आज मैं आपको दो अलग-अलग विधियां बताऊंगी। आप चाहें तो दोनों विधियों का प्रयोग करें या किसी एक विधि का। 24 घंटों के दौरान 40-40 मिनटों के चार पड़ाव आते हैं। इन पड़ावों अर्थात इस समय अवधि वाले हिस्से को संध्या समय कहा जाता है, अर्थात ट्विलाइट। ट्विलाइट भौतिक और आध्यात्मिक उपलब्धियों को प्राप्त करने का एक ऐसा जरिया है, एक ऐसा समय है जिस समय के दौरान कुदरत के साथ मनुष्य का एक सुंदर तालमेल बैठता है। हमारे शरीर में बहत्तर हजार नाड़ियां कार्य करती हैं। उनका मिलन बिंदु ठीक हमारी नाभि के नीचे है। नाभि से दो अंगुल नीचे स्वाधिष्ठान चक्र है और नाभि से दो अंगुल ऊपर मणिपुर चक्र है। इन चक्रों को जागृत कर अनमोल लाभ उठाए जा सकते हैं। इन्हें जागृत करने का सही समय संध्या समय है। संध्या समय किया गया जप या प्राणायाम कई गुना अधिक फल देने वाला होता है। आज मैं आपको ये चारों संध्या निकालने के साथ-साथ उस पल के बारे में भी बताने जा रही हूँ जिस पल में आप अपनी हर इच्छित वस्तु पा सकते हैं। बस वह इच्छा अनैतिक ना हो और ना ही असंभव, अर्थात सत्य के करीब हो, और इसके अतिरिक्त आपने उस कार्य के लिए अर्थात उस इच्छा के लिए उचित प्रयास भी किया हो। आप जानते हैं कि ईश्वरी मदद से हर असंभव कार्य भी संभव हो जाता है। बस आपके भीतर दृढ़ विश्वास, डेडिकेशन, डिटर्मिनेशन होना चाहिए। आपको अपनी इच्छा को पॉजिटिव वे में लिखना है और कम से कम शब्दों में लिखना है। जैसे आपको मान लो मकान बेचना है तो आप लिखेंगे, मेरा मकान इतने लाख में बिक गया, मेरे प्रभु तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। आपके भीतर इमोशंस और फीलिंग्स भरी हुई होनी चाहिए। आपने उस पल को आंखों में लाना है तथा विजुअलाइजेशन करते हुए अपनी विश के पूर्ण होने की बात सोचनी है। आप जानते हैं, यथा दृष्टि तथा सृष्टि। नेचर के ला को समझना है। आप जिस रंग में देखेंगे आपको दुनिया उसी रंग में दिखाई देगी। यदि आपने सही ढंग और सही समय का चुनाव कर लिया तो आप कामयाब अवश्य होंगे। संध्या का ठीक समय कैसे प्राप्त करें, इसके लिए आप जिस भी शहर में रहते हैं आपको अपने शहर का सूर्य उदय और सूर्य अस्त लेना है। सूर्य उदय से लेकर सूर्य अस्त तक के समय के बिटवीन जो अंतराल आएगा, जो घंटे आएंगे, वो हमारा दिनमान होगा। और सूर्य अस्त से लेकर दूसरे दिन की सुबह सूर्य उदय होने तक के समय के घंटों को हम रात्रिमान कहते हैं। सूर्य उदय से ठीक 20 मिनट पहले तथा सूर्य उदय होने के ठीक 20 मिनट बाद तक वाला 40 मिनट का समय हमारी सुबह की पहली संध्या है। मान लें सूर्य उदय छह बजकर इकतीस मिनट पर हुआ तो छह बजकर ग्यारह मिनट से लेकर छह बजकर इक्यावन मिनट तक का समय, ये जो 40 मिनट का समय हमें प्राप्त हुआ है, ये हमारी पहली संध्या हुई। अब हमें दोपहर की संध्या का समय जानना है। सूर्य उदय मान लो छह बजकर इकतीस मिनट पर हुआ और सूर्यास्त शाम को पाँच बजे, तो हमने छह इकतीस से लेकर शाम के पाँच बजे के दौरान जितने घंटे आए उनको लेना है और उसका आधा भाग करना है। हमारे पास दस घंटे और उनतीस मिनट का समय आया। हमने इसमें से 40 मिनट निकालने हैं। ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से लेकर बारह बजकर छह मिनट तक का समय हमें दोपहर की संध्या प्राप्त हुई। इसे ही ब्रह्म मुहूर्त कहते हैं। ये बहुत शुभ समय होता है। इस समय के दौरान किया गया हर कार्य सफल होता है। सूर्य अस्त शाम पाँच बजे हुआ तो हम चार बजकर चालीस मिनट से लेकर पाँच बजकर बीस मिनट तक के समय को, जो जो चालीस मिनट का समय हमें प्राप्त हुआ है, ये समय ही हमारी शाम की संध्या अर्थात हमारी तीसरी संध्या है। अब चौथी संध्या के बारे में जानते हैं। चौथी संध्या के लिए हमें सूर्य अस्त जो पाँच बजे हुआ है तब से लेकर अगली सुबह के सूर्य उदय जो कि छः बजकर तीस मिनट सुबह का समय है, इन दोनों समयों के बीच का अंतराल हुआ तेरह घंटे तीस मिनट। तो ये जो तेरह घंटे तीस मिनट ये हमारा रात्रि मान है। इस तरह रात्रि मान का हमने आधा किया तो छः घंटे पैंतालीस मिनट का समय प्राप्त हुआ। क्योंकि सूर्यास्त पाँच बजे है तो छः पैंतालीस इसमें हमने जमा किए तो ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट का समय प्राप्त हुआ। जैसा कि हमने पहले भी बताया है कि 20 मिनट इधर और 20 मिनट दूसरी तरफ निकालने हैं, तो ग्यारह पैंतालीस की जगह पर हम लिखेंगे ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट से लेकर बारह बजकर पाँच मिनट तक का जो समय है वो हमारी चौथी संध्या हुई। अब आपने संध्या निकालना तो सीख लिया है। हमें सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट से सुबह के ही छह बजकर इक्यावन मिनट तक का ये जो चालीस मिनट का समय मिला है, हमारा गोल इसी समय के भीतर छिपा है। असल में हमें तीन, छः और नौ के अंकों की ताकत अर्थात तीन, छः, नौ की ताकत का जो फार्मूला है वो प्रयोग करना है। दुनिया में ऐसी कोई वस्तु नहीं, ऐसी कोई इच्छा नहीं जिसकी पूर्ति आप इस टेस्ला कोड अर्थात तीन छः नौ मैनिफेस्टेशन टेक्निक से न कर पाएं। पूरा ब्रह्मांड आपकी इच्छा पूर्ति में लग जाएगा। आपको केवल संध्या समय, चारों संध्या में से आप कोई भी संध्या चुन सकते हैं, बस ध्यान ये रखना है कि तीन, छः और नौ का प्रयोग कर पाएं। जैसा कि हमने जो समय निकाला है उस समय में से छह बजकर उनतालीस मिनट का पल ही वो ऐसा पल है जिसमें तीन, छः और नौ तीनों अंक आ रहे हैं। जिस पल में आपने अपनी इच्छित अवस्था को प्राप्त करना है अर्थात अपनी इच्छा पूरी करनी है, उस पल में आपको इतना डूब जाना है, इतना विजुअलाइज करना है कि जैसे आपकी वो इच्छा पूर्ण हो चुकी है। उस पल को प्राप्त करने के लिए आपको अपनी रीढ़ की हड्डी को बिल्कुल सीधा रखना है, आंखें बंद करनी है और जैसे एक बच्चा अपनी माँ से बात करता है ना, बिल्कुल वैसे ही आपने अपना सारा ध्यान पहले तो मस्तिष्क में केंद्रित कर लेना है और हृदय में ये महसूस करना है कि आपके ठीक सामने ईश्वर बैठे हैं। अब आप अपनी विश को कागज़ से देखकर बोलें अथवा बंद आंखें करके बिना कागज़ के बोलें, ये आपकी इच्छा है। लेकिन आपको अपनी आवाज़ ज़रूर सुननी है। आपको इतना ऊंचा बोलना है कि आपकी आवाज़ आपके कानों तक जाए। फिर उसके लिए आपको कोई ऐसा समय या ऐसा स्थान चुनना पड़ेगा जहां आपको कोई और डिस्टर्ब ना कर सके, क्योंकि उस समय आपका रोम रोम ईश्वर से जुड़ा होना चाहिए। इसलिए आपको ईश्वर से जुड़े रहने के लिए आपको ईश्वर से कोई डिस्कनेक्ट ना कर पाए, इस वजह से आपको ऐसा स्थान चुनना चाहिए जहाँ पर आप कंफर्टेबल फील करें।
इसके अलावा आप दूसरा तरीका भी है। दूसरा तरीका है कि आपकी जो विश है, आपने अपनी उस विश को एक सीक्रेट डायरी में लिखना है जिसे कोई दूसरा आदमी पढ़ ना पाए। सुबह उठते ही तीन बार, दोपहर को छः बार और रात को सोने से तुरंत पहले नौ बार उस विश को डायरी में लिखना है। लिखना अपने हाथ से है, पेन कोई भी हो सकता है, किंतु फ़ोन या कंप्यूटर पर नहीं लिखना। लिखना केवल डायरी पर ही है। यदि कोई छोटी मोटी विश है तो 21 दिन लगातार, और अगर मध्यम विश है किंतु आपके लिए मुश्किल है तो आपने 33 दिन लगातार, और यदि गोल बहुत ही बड़ा है तो आपने 45 दिन लगातार ये तीन, छः और नौ बार बार लिखने का जो नियम है इसे आपने लगातार दोहराना है। उस समय ईश्वर और आपकी इच्छा के बीच कोई डिस्टरबेंस नहीं होनी चाहिए, बस आपको केवल इतना ही ध्यान रखना है। सब काम निपटाकर ही रात को लिखें, उसके बाद Universe को thanks बोले और फिर तुरंत सो जाएं। Whatever you want you will get it. बस Universe को अपना काम करने दो। आप केवल पूर्ण विश्वास और धन्यवाद की भावना के साथ अपने भीतर अपने प्रभु को अपने समक्ष समझें। जब तक विश पूरी ना हो जाए, ना ही डगमगाएं, ना ही कोई दूसरी विश बीच में लाएं। सुबह का या शाम का ये जो समय छः बजकर उनतालीस मिनट का है, इस समय के अलावा भी कुछ अन्य समय जैसे तीन बजे, छः बजे या फिर नौ बजे, आप ये समय भी चुन सकते हैं। तीन बजकर नौ मिनट छः सेकंड का समय या तीन बजकर छः मिनट नौ सेकंड का समय, इसी तरह छः बजकर तीन मिनट नौ सेकंड और छः बजकर नौ मिनट तीन सेकंड का समय भी आप चुन सकते हैं। नौ बजकर छः मिनट तीन सेकंड, नौ बजकर तीन मिनट छः सेकंड का समय भी आप चुन सकते हैं। ये भी काम करते हैं पर थोड़ा मुश्किल है, इसमें आपको टाइमर का प्रयोग करना होगा। जाते जाते आपसे एक प्रार्थना है कि वीडियो से संबंधित प्रश्न आप कमेंट्स में ज़रूर लिखा करें, क्योंकि आपके कमेंट ना केवल मेरा मार्गदर्शन करते हैं अपितु मेरा उत्साह भी बढ़ाते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करके आपने एक नया जीवन दान दिया है। आपने Jyotish Query channel को सब्सक्राइब किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसी लगी कृपया फीडबैक अवश्य दें। तो मिलती हूँ एक नई जानकारी के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें, सदा मुस्कुराते रहें। ओम नमः शिवाय।